Hey everyone, welcome back to our new video So guys, आज किस वीडियो हम बात करने वाले हैं कि हमारी दुनिया 2050 में कैसी होने वाली है जैसे कि आप देख पारहेंट 2024 में हमारी दुनिया कैसी है और कि आपने कभी सोचा है कि 2050 में ये दुनिया कैसी होगी कैसे changes होगे तो चलिए आज किस वीडियो हम वही बात करने वाले हैं 2050 में दुनिया बहुत ही advance होगी टेकनोलोजी और science का यूज हमारे life में बहुत ही ज़्यादा होगा और हम बात करते हैं self driving cars की आने वाले समय में हम खुद को drive करने से बचा सकते हैं और बहुत सारे ऐसे cars हैं जो launch हो गए हैं जो कार खुद से चलती है self driving cars बहुत ही advanced technology पर काम करते हैं और इनमें camera, sensors और artificial intelligence का यूज होता है और ही बहुत सारे ऐसे चीज हैं जैसे flying taxis, drone और robots हमारे daily lab का हिस्सा बन जाएगा और guys 2050 तक climate change का भी बहुत ही जादा असर होगा इसलिए renewable energy जैसे solar और wind energy का use और भी जादा होगा हमारे cities green और eco friendly होगा और guys 2050 में population बहुत ही जादा बढ़ जाएगा लेकिन technology के use से हमारे cities और भी smart और efficient होगे हमारे homes, offices और transportation और भी जादा smart होगे और 2050 तक हमारा population और भी काफी increase हो जाएगा और इस वज़े से food production भी बढ़ जाएगा vertical farming और lab ground meat जैसे concepts बहुत ही popular हो जाएगे और आप बात करते हैं space exploration की 2050 तक हम अपने solar system के बाहर भी जाने लगेंगे और Mars और Moon पर हम अपने colonies भी establish कर लेंगे medical industry भी बहुत ही advance होगी जैन editing और personalized medicine जैसे techniques हमारे health core भी improve करेंगे और AI के मदद से और बहुत सारे SM machines के मदद से हमारे disease को diagnose करना और treat करना बहुत ही आसान हो जाएगा और education system भी बहुत ही different होगा virtual classroom और online learning platform हमारे education system को regulation करेंगे और इन सब के साथ साथ हमारे society का mindset भी change होगा gender equality, diversity और inclusivity जैसे topics पर हमारे society में awareness और acceptance बढ़ेगा next point है virtual reality यानी VR VR के जरिये हमें एक नई दुनिया में जा सकते हैं gaming industry में VR काफी popular हो चुका है और अभी सही VR काफी आगे बढ़ने वाला है और कि आपको पता है कि इस technology से हम अपने favorite movies और games को lab experience कर सकते हैं हाँ आपने सही सुना क्योंकि अब आप अपनी पसंद की movie या game के अंदर आप खुद को feel कर सकते हैं और VR technology एक ऐसा technology है जो हमें नई दुनिया में ले जाती है जैसा कि मैंने आपको बताया अब आप हम बात करते हैं बहुत ही futuristic के बारे में और वो futuristic है flying cars जी हाँ आने वाला समय भी हम car से उपर उड़ सकते हैं यह technology बहुत ही interesting है और इसका use transportation बहुत ही helpful होगा और guys next हमारे लिए ऐसा technology जो हमारे लिए बहुत ही helpful होगा और वो है 3D painting इस technology की मदद से हम अपने design को physical form में convert कर सकते हैं जैसे कि अगर आप कोई product design करते हैं तो आप उस design को 3D printer से print करके उसका prototype बना सकते हैं और next हम बात करते हैं human rights robots की आने वाला समय में हमारे पास robots होगे जो इनसान की तरह behaves करेंगे ये robots हमें बहुत सी चीजों में help करेंगे जैसे कि cleaning, cooking और healthcare और guys last but not least last futuristic things है नैनो robots फिर robots इतने छोटे होते हैं कि उन्हें macroscope से देखना पड़ता है इनसे हम disease और injuries को treat कर सकते हैं और body के अंदर काम करने वाले surgery को भी easy बना सकते हैं तो guys ये थे 2050 तक और भी बहुत सारे ऐसे changes होंगे तो 2050 तक कुछ ऐसे सभी changes होने वाला है जो मैंने आपको बताया I hope guys कि आप कोई वीडियो पसंद आया होगा अगर आपके पास कोई और futuristic things है तो comment section में ज़रूर बता है मिलते हैं guys अगली वीडियो में thanks for watching